pakistan के कराची से हिंदू श्रद्धालुओं का एक जत्था हरिद्वार गंगा स्नान और मंदिरों के दर्शन करने के लिए पहुंचा है। pakistan के श्रद्धालुओं का कहना है कि pakistan के हिंदुओं के प्रति वीजा देने में भारत सरकार को हमदर्दी दिखानी चाहिए। वीजा के लिए उन्हें होने वाले मुश्किलों को खत्म करके सरलीकरण किया जाए। सीएए के सवाल पर उन्होंने इसे केवल सियासत का खेल करार दिया है। सभी श्रद्धालुओं ने कहा है कि वे pakistan में बहुत खुश हैं, उन्हें वहां कोई परेशानी नहीं हो रही है। सीएए केवल सियासत का खेल प्रतीत होता है, हमें इससे कोई लेना देना नहीं है। एक अखबार ने pakistani hindu श्रद्धालुओं से खास बातचीत की। जत्थे में शामिल हुए बुजुर्ग से लेकर बच्चों तक की जुमा पर सिर्फ एक ही बात थी कि वे pakistan से भारत में गंगा दर्शन और तीर्थ यात्रा के लिए आने के लिए ऑन अराइवल वीजा दिया जाए। इसी बीच एजेंटों से हस्तक्षेप को बंद किया जाए। कहा कि pakistan में हिंदू परिवारों की शोषण की बात निराधार है। pakistan बनने के बाद से हमारे परिवार वहां रहते चले आ रहे हैं। सभी धर्म के लोग एक जैसे नहीं होते हैं, सभी साथ में रहकर एक दूसरे के त्यौहार और पारिवारिक समारोह में शामिल होते हैं। महज कुछ लोग इस सियासत के कारण आपसी रिश्तों में जहर घोलने का काम करते हैं। शनिवार शाम को pakistan के कराची स्थित सुल्तानाबाद नया हाजी कैंप क्षेत्र के चौवालीस हिंदू श्रद्धालुओं का एक जत्था कनखल स्थित एक धर्मशाला पहुंचे। जत्थे का नेतृत्व कर रहे मुकेश शंकर ने बताया कि बीते तेरह फरवरी को pakistan से भारत के लिए रवाना हुए थे। बाघा बॉर्डर पहुंचने के बाद अमृतसर से बस से हरिद्वार पहुंचे हिंदू श्रद्धालुओं ने कहा कि हिंदुओं के शोषण जैसी कोई भी बात आज तक हमारे शहर में किसी के साथ नहीं हुई है। बस केवल इतना जरूर है कि भारत में जैसे त्योहारों की धूम सड़कों पर भी देखने को मिल जाती है, वैसे यहाँ नहीं मना पाते हैं। फोर्स को छोड़कर सभी विभागों में हिंदुओं को नौकरी दी जाती है। pakistan श्रद्धालुओं ने कहा है कि किसी को भी कोई परेशानी नहीं हुई है, सभी खुशी के साथ वहाँ रहते हैं। बस केवल अगर परेशानी होती है तो सिर्फ भारत आने में वीजा को लेकर, भारत के लिए वीजा के लिए बहुत ज्यादा परेशानी झेलनी पड़ती है, तब जाकर कहीं यहाँ के लिए वीजा मिल पाता है। काका मोहनलाल नाम से एक पाकिस्तानी श्रद्धालु ने कहा है कि हम लोग गंगा स्नान और तीर्थ स्थलों के लिए दर्शन करने के लिए आए हैं। गुजरात में हमारे पुरखे हैं, लेकिन वहाँ के लिए अनुमति नहीं मिल पाई है। यहाँ आकर काफी अच्छा लगा है, लेकिन pakistan हमारी जन्म और कर्म भूमि है, हम सब वहाँ खुश हैं। यहाँ की नागरिकता लेने के लिए हमारे मन में कोई भी ख्याल नहीं है। वर्ष दो हज़ार तेरह में एक बार भारत आए थे, दूसरी बार यहाँ के दर्शन करने का सौभाग्य मिला। जत्थे में शामिल सभी लोग पहली बार भारत आए हैं। pakistan में हिंदुओं के शोषण जैसी कोई बात तो आज तक हमारे साथ नहीं हुई है। वीजा के लिए आवेदन करने में एजेंटों का सहारा लेना पड़ता है, जिसमें बहुत ज्यादा पैसा खर्च हो जाते हैं, जबकि एक परिवार के सभी सदस्यों को वीजा नहीं मिल पाता है। सरकार को भारत आने के लिए बिना किसी हस्तक्षेप के हम लोगों को वीजा देना चाहिए। दोस्तों ये इन्फॉर्मेशन बस यहीं तक। कैसा लगा आप लोगों को जरूर अपना सुझाव दीजिए नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके। अगर आप कुछ कहना चाहते हैं इस बारे में तो आप सुझाव दीजिएगा नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके। अगर आप नए हैं इस चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए, साथ में वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए। तो चलिए दोस्तों फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।